ओम सिरी गनेशाइनमा दोस्तो एश्टो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं साथ फरवरी मंगलवार के रासी फल के बारे में की हाँ दिन मिथुन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपू जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिग्वेस्ट है अगर आप हमारे इस च मेथों राशी वालों के लिए मंगलवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजटिव रहने वाला हैं दोस्तों आज धन अचल संपत्ती इत्यादी को लेकर भी इस्तितियां आपके काफी अनुकूल रहने वाली हैं यदि आप नौकरी करते हैं तो न निवेश का भी नजरिया अपना सकते हैं और निवेश कर आर्थिक इस्तिती को और भी मजबूत बनाने में आप सफल हो सकते हैं। नौकरी बदनना चाहें तो उसमें भी आपको आज सफलता प्राप्त हो सकती हैं। आप कोई नया वाहन भी खरीद सकते हैं। दोस्तों साती सात आज आप किसी पार्टी में भी सामिल हो सकते हैं। अत्वा परिवार और मित्रों के साथ कहीं डिनर या लेंच पर जाने का भी आप प्लान बना सकते हैं। अला के छेतर से जुड़े लोगों के लिए भी समय आज का काफी अच्छा रहेगा। जो लोग आध्यात्मिक के छेतर में लगे हैं उन्हें भी आज अच्छे परणामों की प्राप्ती होगी जिससे उनका मन बहुती प्रसन रहेगा। साथी साथ इस समय आप अपने काम में महारत हासिल करेंगे और आपके वरिष्ट अधिकारियों द्वारा भी आपके कारों को सरहारा जाएगा। आपके करियर में तरक्की होगी और यदि आप मन से मेहनत करते हैं तो सफलता पाने से और पदोनती से आपको कोई नहीं रोक सकता। दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है। कि अत्यादिक आत्म विश्वास में पढ़कर कोई भी गलत निर्णे ना लें और अपने अधिनिस्त करमचारियों को भी किसी प्रिकार का कष्ट ना दें। अन्यता इस्थिति आपके विपरीत हो सकती है। इसलिए दोस्तों तैयार हो जाएए और संभावनाओं को सच में तबदील करने के लिए क्योंकि अभी का समय आपके लिए महनत करने का समय है। इसलिए आप जम कर पसीना बाहें, अपनी जिम्मेदारियों के मूल को समझने में आपको परेशानी हो सकती है। इसके लिए आपको अपने परिवार के किसी अनुबव व्यक्ति से सला लेने की आवशकता पढ़ सकती है। जिहां दोस्तों, कई बातों को लेकर आप आज चिंतित हो सकते हैं, जिससे सारारिक तथा मानसिक रूप से आज आप ऐस्वस्त का अनुबव कर सकते हैं। परिवार के सदस्यों के साथ आज अनबन भी हो सकती हैं। सकारत्मक सोच वे आत्म विश्वास कारों में आज आपको सफलता दिलाएगा। या दोस्तों, आपके लिए आज आवशक होगा कि आप किसी भी निर्णे को लेने से पहले अपना पूरा समय लें। और सोच समझ कर ही समस्याओं का हल निकालें। और समस्याओं को हल करने के लिए प्रियाप्त संसादनों को जुटाएं। परिवारिक जीवन में आज चिंताओं की वरद्दी हो सकती हैं। लेकिन यदि आप सब को साथ लेकर चलेंगे तो समस्याओं धीरे धीरे काबू में आ जाएंगी। दोस्तो बात करते हैं आज आपकी लव लाइफ के शिरेने वाली हैं। दोस्तो आपके प्रेम जीवन में आज बाहर आएगी आपको जरूत हैं। तो बस अपने आख कान खुले रखने की जो एविवायत हैं। तो प्रेम विवाके आज उनके लिए योग बनेंगे। प्रेतम से आज आप अपने दिल की बात साजह कर सकते हैं। दोस्तो प्रेम संबंद आज अच्छे हो सकते हैं। मन के अनुकूल प्रेमी प्रेमी का मिलने की भी आज संभावना पाई जाती है। यदि आप किसी से प्यार करते हैं तो उससे अपने मन की बात भी आज आप शेयर कर सकते हैं। अपने बातों को आज आप शेयर कर सकते हैं। दोस्तो आप अपने प्रेम जीवन में आज आगे बढ़ेंगे और आपके प्रेम जीवन में शान्ती, सदबाब, रोमांस आदी का आज समावेस होगा। बहुती आसानी से पूरे होंगे दोस्तो आपको अपने करियर और विजिदिस में आज अच्छी सफलता प्राप्त होगी आप अपने सफलता के आज जंडेगार देंगे जैं दोस्तो आर्थिक रूप से भी आज उन्नती के अच्छे अफसर आपके सामने आएंगे और उसके आज आप अच्छा धनलाब प्राप्त करने में भी सफल हो सकेंगे जैं दोस्तो भार की कमपनियों से भी आज आपको अच्छा लाब प्राप्त होने की संभावना हैं साथी साथ विध्यारतियों के लिए भी आज का दिन मिला जुला रहने वाला हैं कोट कचैरी से योजनाएं बनाएंगे जिन में उनको अवस्चे ही सफल तप्राप्त होगी नोकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन मिला जुला रहने वाला हैं दोस्तो बात करते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला हैं दोस्तो आज आपकी स्वास्थ में कुछ हद त जिससे आपकी परेसानियां कुछ हद तक कम हो सकती हैं दोस्तो साथ इसाथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के Лिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वास्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाए क्या हैं दोस्तो आज आप इश्रान आदिशे निर्वत्र होने के बाद भगवान बजरंग बली जी के मंदर जाएं और भगवान बजरंग बली जी को आप गुड और चने का प्रशाद अवश्य चड़ाएं और साती सात वहीं बैटकर हनमान चालिसा का भी एक बार पाठ आप बहुत सच्चे मन से बहुती स्रदभाव से अवश्य करें और अपनी मनों काम नए मांगें या दोस्तो ऐसा करने मात्र से ही बगवान बजरंग बली बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जोगी आपके जीवन में परिशानिया चल नहीं हैं समस्त परिशानियों कांत करेंगे और आपको जल्द ही सुब फलो की प्राप्ती होंगी और आपके सभी कार्रें बहुत यासानी से बनने लगेंगे दोस्तो भगवान बजरंग बली का असिरवाद आपको प्राप्त हो सच्च दिल से कमेंट्स बोक्स में जै बजरंग बली धन्यवाद